कब आएंगे? आते ही होंगे समझ में नहीं आता आदमी बड़ा है या भगवान देखो भगवान भी भक्तों के सामने जुग जाते हैं अपने को क्या करना है? बस एक फोन कर लेते न कितनी बार फोन करोगे? आ रहा हूँ भाई अरे आ रहा हूँ बबा भाई मंदिर से बार बार फोन आकर बार बार फोन आकर मेरा दिमाग खराब करें भाई मनी भाई अंदर अपनी पद्णियों के साथ फोटो खिचवा रहें वो खिचवा कर ही आएंगे समझा क्या? नमस्ते भाई नमस्ते नमस्ते अरे आजाओ सब लोग आजाओ अरे फोटो भी खिचवा लो और खाना भी खालो फोटो खिचवाने के लिए आ जाओ सर और कोई है फोटो खिचवाने के लिए क्या रहे मजाग कर रहा है हमसे ऐसी बत नहीं है सर ऐसे थोबड़े वाले को इतनी इतनी बीविया मिलीए, इसलिए मजाक उड़ा रहा है. नहीं भाई, कसम से कहता हूँ, मैं तो बस ऐसे ही. एए, मेरा थोबड़ा देखके तेरे दिल में क्या आ रहा है, समझ गया मैं. इतनी सारी औरतों से शादी की मैंने बता देता हूँ मैं दो साल हुए बच्चा नहीं हुआ क्या करूँ सोच कर पहले मैंने इस से शादी की और नाम है बसंती फिर भी कुछ नहीं हुआ तो इस से शादी की क्या नाम है पदमश्री तो इसको भी पेट नहीं आया तो मैंने इसके सार्शादी की पर इसके पेट में दर्द नहीं आया और ये सिलसिला चलता रहा बस इन्हें मैं जेल रहा हूँ भईया इन सब के गहने बनवा रहा हूँ और फोटो खिचवा रहा हूँ अप लोग देख सकते हैं अब खोट तेरे लिए अंदर है तो बच्चा कैसे पैदा करेगा क्या वे खोट मेरे अंदर है बच्चे कैसे पैदा होंगे यही सोच रहा है ना तू आपके अंदर खोट कैसे होगा सुन ले गलती मेरे अंदर थी और जब मुझे पता चला तब तक तो भाईया साथ गलतियां हो चुकी थी मंतिर में सब लोग इंतजार कर रहें चलिए हे, मैं अपनी बीवियों के साथ फोटो खिचवा रहा हूं समझे समझा करो भाई, भाग तो लोग इंतजार कर रहें करने दो वो जितना इंतजार करेंगे अपना वेट बढ़ेगा अरे भई वहाँ तो एक ही देवी है लेकिन यहाँ पर साथ साथ देवियाँ एक साथ है साल में एक बार शिंगार करती है फोटो तो किचवानी पड़ेगी भईया भाई साल में एक ही बार तो बागी के दिन तो फैमिली मैटर में टांग मत अड़ाना चला हट बड़ो की जो चला हटो आई तो साइड नमस्ते नमस्ते ए कामाक्षी माता मुझे ख्षमा करो पैपंडी जी थोबड़ा कि उलटकाया है जो कर दिखताऊं क्या थोबड़ा बदल दोंगा तेरा आई उम्स्तर डुलमानी हाँ हाँ मैं हुँ डाविलमानी पर माब आपने मेरा नाम रख़ा था मणी रत्नम क्लास और जन्ता ने मेरा नाम दिया डाविल मनी, समझ गए? क्या काम है आपको? I'm Central Access Officer Mr. Roy, हमने आपके 14 गैर कानूनी शराब ले जाने वाले ट्रक को पकड़ा है आरे भाईया मैंने बहुत सारे गलत काम किये हैं, एक और किया, तो क्या हुआ? चोरी से शराब बेचना गलत है शराब पीना भी एक जुर्म है, लेकिन लोग पीते तो हैं, क्या कर लिया हुआ? अरे शुनो, सुनो, देखो भीया मुझे अरेस्ट करना चाते हो, तो अरेस्ट कर लो घबराने का कोई बात नहीं है मैं जेल जा रहा हूँ, लेकिन वहाँ से जल्दी आऊंगा, समझे? मेरे गेर हाजिरी में ये गैने बैने मत पहनना, समझे? छोटे, पुलिस ने अपना काम किया, अब तुम अपना काम करो, समझ गये ना? समझ गया भाई, पूजा आपके हाथों से करवानी पड़ेगी हूँ इस शहर में पूजा? भाईया बन करो दरवाजा भक्त लोग मंदिर के अंदर हैं, वो लोग कब बाहर आएंगे? मनी भाईया जब तक बाहर नहीं आएंगे तब तक मंदिर का दरवाजा तो क्या, पूरा शहर बन ये, शहर वालो, बन करो किसी को भी मत छोड़ना, सब को मारो, सब को तो जालो, सब को मारो ये, बन करो किसी को छोड़ना मत, सब करो भाई, भाई, ये अरिया छोड़के कहीं और चलते हैं अभे क्या भाई, ये शहर बन करवाद ये ठीक है ये एरिया छोड़ डालो यहां सामबा नाम का एक आदमी रहता है जब वो मारता है ना तो नारियल की तरह भोडता है अपनी खेरियाद चाहते हो ना तो यहां से भाग चलो भाई चलो भाई, चलो नए, बन देखो भाई तुम्हें चाहिए तो पुरा शहर बंद कर दो पर ये साड़ियां बेचनवाली कॉलोनी छोड़ दो लोग यहां दूसरी शहर से साड़ियां खरिदने के लिए रोज यहां आते जाते रहते हैं वह बंद हो जाएंगे, इसलिए कहरा हूँ ये कालो ने छोड़ कर चले जाए तब तब देख, शंभो शंगर नमस हीवाय सामबस प्लदास हीवाय शंभो शंगर नमस श्प्लाई साइन आप bit, शंभो शंगर नमसनिवाय शंगर नमस श्प्लाई आपना टाइम अच्छा है कि वो नहीं आया, चलो यहां से निकल लेते, चलो भाई, सांबा आ गया तुम इस बच्चे से दरते हो मागो कि अच्चे से निकल अच्चे से ले राया लूद्टो जंकिर नमस्टिवाइद नमस्टिवाइद आजब ही ये जा अजब हैं अजब जाखियां ? रजस बड़ो हैं! अखियां? मुझे मुझे दोफ इसाब दोफ ताट.. प्रोफ दोफ जोब रिप दोब दोफ जिंड़ते फिर इन कान जोफ नियां.. अजड़ अजब हैं! झाल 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 इसे चोड़ दो इसने दो लाख रुपए की साड़ियों चलाई हैं उसका नुकसान भरके पैसे दे के से ले जाना मैं पैसे लेकर आता हूँ आप इसे पकड़ कर रखो सुनिए पंडी जी, इंसान को भगवान पर नहीं बलकि भगवान को हुकूम चलाना चाहिए कारिकरम आगे बढ़ाई है, क्या नाम है तुम्हारा सांबा सांबा, अई सांबा, अई सांबा दम दमारे धम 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 छेड़े अपनी धुन और सरगम संबा एं संबा जूम जूम आरे जूम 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 सारी दुनिया में है धूम जिसके नाम की है वो कौन सब जान ले हम ही है वो पहचान ले हम ही है वो जिससे यारी ठनी उसके संखूब बनी शामत उसकी जिसन की दुश्मनी थोड़ी अच्छाई भी थोड़ी सचाई भी है अपने दिल में यारों थोड़ा प्यार भी हो धम धमारे धम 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 धमारे धम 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 छेड़े अपनी धुन और सरगम जूम धुमारे जूम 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 सारी दुनिया में है धूम जिसके नाम की है वो कौर Zamba, Zamba दिल का हूं शहजादा करता हूं जो वादा हर हाल में पूरा करके रहूं वादा मैं तो अपना हो जब फैसला कोई लूं परवा कोई न करूं दातों तले मैं छवा जाओं लोहे का बीचना प्यार से प्यार का वार से वार का सबका जबाब है यहां दम धमारे धम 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 चेड़े अपनी दुन और सरगम जूम जूमारे जूम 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 सारी दुनिया में है धूम जिसके नाम की है वो कौन संबा, ये संबा दुनिया के दो रूप है, एक छाओं एक दूप है हम भी यहाँ मिलता है और मिलती खुश भी यहाँ हो जो ना मगर हारे, था बाजी वो मारे जो हारते हारते जीत जाए वो बादेशा फिर तो कर लो यकी दूर मंजिल नहीं कुछ भी है मुश्किल नहीं इश्वर का हाथ हो, हिम्मत का साथ हो पलभर में बन जाए सब मुश्किले आसा इश्वर का हाथ हो, हिम्मत का साथ हो पलभर में बन जाए सब मुश्किले आसा धम धमारे धम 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 छेड़े अपनी धुन और सरगम जुम जुमारे जुम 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 सारी दुनिया में है धूम जिसके नाम की है वो कौन हलो मिस्टर जड़ाईन एंगेशन देने में मदद कीजी नहीं सिस्टर आप कुछ भी कर लीजिये लेकिन फायदा नहीं होने वाला मैंने कितनी बार समझाया कि सांभाक एरिया छोड़ दो लेकिन नहीं मानते हैं अब नतीज़ा देखो हाथ पर तुड़वा के हास्पिटल में लेटे हैं ओ तो इनकी किस्मत अच्छी थी कि कोमा में नहीं गए भाई भाई मनी भाई को दो महीने के सदा हो गई अच्छा दो महीने की? ये तो दो साल बेट पे लेटा रहेगा और बड़ा भाई जेल काड़ता रहेगा झालों कि बूलton क केंपने सर्दी एक आपकरन केंपने नहीं केलना इसलिए मुझे मोडेन लड़कियां पसंद नहीं है हिंदी में इसके बाप से बात करूंगी यह तुम्हारे बात करना चाहते हुआ है कि यह रखा है तो तुम जरा इने अच्छी तरह समझा दो तुम क्या बढ़बर कर रहे हो इंदी में बोजपुरी में हिंदी में गर्ण्वाच्मन वर्दिराज क्या वलू उनको बोलो उनकी बेटी परिशान कर रही है आपकी बेटी कमल की है इसने होस्टर को बिगार के जित लिया है इस होस्टर को दिसको थेक बना के रख दिया है इस उम्र में जब दे को पढ़ाई करते रहती है जरा मेरी बेटी को फोन दीजे बेटी डेडी से बात करो अब डाटेंगे डेडी अच्छी बात है हलो डाडी बेटा तुमने नासिक में हंगमा किया तो पूना बेज दिया पूना में हंगमा किया तो मुंबई मैड बीट खरवाया अब इस शहर में भेज़ा है पढ़ने के लिए अब तुम यहां भी हंगमा करोगी तो पूरे देश में कोई भी होस्टिल नी बचेगा बेटा मैंने कोई हंगमा नहीं की ड़ी तुम कुछ मत बोलो इस मैं जाकर मेडम से बोल दूंगा तो बोलो ना अच्छी तरह क्लास लेगी तुम्हारी इंग्लीश में निकल लो हिंदी में वाच्मेन वर दिराज के साथ दोका छोड़ूंगा नहीं अरी जौरत को छोड़ना नहीं चाहिए इसका कुछन गुष्ट इंतिजाम हमें करना ही जरूर करूंगी कैसे कोई ना कोई रास्ता तो हमें निकालना होगा तुम्हारा लगी नंबर क्या है और तेरा और मेरा तीन और मेरा चार लेकिन क्यों बताती हूं मेरा थ्री टू फोर थी फोर थ्री हलो इजब़ोए टू-फोर थी फोर 3 येस टू-फोर थी फोर्थी आपको कौन चाहिए आप चाहिए क्याUNT मinka म हाइये खिल में आप 2 याप हैं माय हर्ट इस बीटिंर संवन इस चीतिंग आई एम वेटिंग फुर्यू सूपब थन्र हुम सेहईडियों ने लख की नमबर निकाल कर फोन ट्राइए किया और लखी ली आप मिल गये लग तुम्हारा नहीं लग तो मेरा है कौन है अमेरिका से परसनल है तुजा कर सोजा कौन है नोकर है नहीं भाई मैं अपने आपको बोल रहा था आपकी आवाज बहुत खुबसूरत है इस उम्रों में तो हर लड़क कितने हैं पांस सही लिए नवी प्रॉबलम ने नहीं मुझे कोई प्रॉबलम नहीं है मैं रोडिप्स बारता हूँ जीम करता हूँ जीम में सारे लोग मुझे जीम बॉइब बश्य बहुत मन कर रहे है आज की रात मिलने की तमन्ना है ऐसी बाते मत कीजिए यह बोलिए मु जूते बस एक तू ही पुराना ँसमां क्या रहा हूं तो तुम्हारी उम्र बच्चेस्ण के बारे में जाने का लियू है बच्चे हो तूम जाओ तछ पाल्यातों के यादा जाओ दोस्ट जाओ लगे रहो होस्टल के गेट के पास राइट जाके लेफ टैगर रूम नंबर 12 अंदर आना खत्रा है रिस्क मेरे लिए नहीं तुमारे लिए मैं अंदर जाके सब की चुट्टिक करतूंगा अरे दरवाजा तो खुला है आज तो मैं किसी को निचुड़ूंगा अभी जाकर देखता हूं वो दिखो अंदर गया अब मसा आएगा फोन पर तो पांच बो लिखे क्या सेज़ भाई है मसता आइटम है डर्लिंग टूफोर थील फोर थीरी आ गया तुमने ही तो फोन किया था ना टूफोर थील फोर थीरी मैं वही हूं या करथी हो वाणरी टूफोर श्रीम अवाणली को अधर मेरी चलो चलो अधरे में अग्लिए हिंदी में बताती हूं यह क्या हो गया उसके चुट्टी करनी यहां तो इसके चुट्टी हो गई क्या इसलिए बुलाया था सब्सक्राइब क्या बात है अधिर हुआ क्या है कल तो बड़ी स्टाइल से वाकिंग पर अच्छा खासा पाइकिंग करके बेज दिया हुआ सीदे सीदे बताओ ना एक्सिडेंट हो गया वाकिंग कर रहा था लौरी ने आके धक्का मार दिया लड़का बहुत भारी थी तुम्हें देखकर लगता तो नहीं कि किसी लौरी ने टक्कर मारी तुमको क्या पता है जहां लगना था ठीक है वैसे भी मैं छोटा हूं जानकर क क्या करूंगा चलता हूं ठीक है ठीक है मेरा खयाल कर रहा है कि खिचाई कर रहा है अरे कोई आके फोल उठाओ बाहर जा रहे हो बिटा आज एक तारिक है ना पुलिस टेशन जाना समय कब खत्मों का बताया नहीं आज बताने वाले नमस्कार सर हां और सांबा कैसे हो अच्छा होता तो यहां क्यों आता सर दो महिने की बात है छूट जाओगे दुरगा रेजिश्टर लेके आना अगले 15 अगस्त को तुम्हें यहां से जा सकते हो तब तक तुम्हें यहीं रहना है 15 अगस्त तक इसका मतलब 3600 घंटे तक य एक एक मिनिट पिता जी मैं कसम खाता हूँ अपने पूर मजों के और 36 करोड़ देवताओं की आपकी आशा में पूरी करूंगा पिता जी उसके लिए मरने को भी तयार हूँ और मारने को भी यह मेरी कसम है क्या हो अरे यह कोई भूत थोड़ी है फोन की घंटी है उठा को नहीं रहे हात बत लगाना तुम्हें फोन की घंटी सुनाई पाड़े मगर मुझे हौरा सुनाई दे रहा है क्या बात करता है अरे चाल हटना उठाने दे अरे हलो क्या चाहिए मुझे आप चाहिए मैं किस लिए दिल में आप ही आप है अच्छा दिल के अंदर बहुत अर्मान है सीधे सीधे बोलना क्या चाहिए आप आएंगे ना ऐसा मौका कौन खोना चाहेगा डालिंग जरूर होगा भाई बैठो रात में ग्यारा बज़े लेडी होस्टन में बुलाया है ना हाँ भाई दरवाजे से पलड़ते ही रूम नबर 12 होगा ऐसा बोला है ना अरे बिलकुल भाई तुम्हें कैसे पता अरे भाई वहाँ पर बड़ी बड़ी लोडे लाडियां होती हैं जिनमें कोई भी ब्रेक नहीं होता है इंसानों को उपर डिरेक्टर जाती है उन गाड़ियों को ब्रेक कैसे लगाया जाता है मैं अच्छी तरह जानता हूं सोजा बच्चे अरे कौन है वहाँ हिंदी में कौन है वहाँ बुच्पूरी में मैं आकवाच्मेंड वर्दराज और लेंग्विल्ट अब आएका मसा अब आएका मसा अब पता तो हूं एक एक किछुटी कर दूंगा क्या हुआ अभी तक मैडम के रूम से कोई आवाज नहीं आए कहीं अंदर कुछ हुआ तो नहीं होगा तुम दोनों जा कर देखो चलो यह दोनों भी वहाँ जाकर बैट गई कहीं ऐसा तो नहीं तो नहीं आपस में मिल गया हूं तुम दोनों जा देखो कौन हो तुम कितनी सुन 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 कितनी सुन लड़की हो तुम मैंने तो सोचा भी नहीं था मैं तो शौक रह गया मेरी मेरी तो जबान से आवाज ही नहीं निकल रही अंदर क्या चल रहा है क्या हो रहा है अंदर क्या चल रहा था यह मेडम उधर मेरे कब्ड़े उतार दिया इदर अपने कब्ड़े उतार लिया है यह फालतू काम करके तुम उसे बरबाद मत करो मजाग करो पर मजाग मत बनो याद रखना नमसकार मेडम मेरा नाम है शामबा शामबा शिवारेटी सबक सिखाने का तरीका गलत था इसकी माफी चाहता हूँ चलता हूँ एई कल सुबा तक होस्टल खाली कर देना समझ गई कल सुबा होस्टल काली कर देना समझ गई हिंदी में वर्दा मो बंद रख वर्दा मो बंद कर नई आयो में दो कौन था वो इतना हंगामा अचा दिया ए उसे कुछ मत कहना उसके बारे में तुम लोग कुछ नहीं जानती ही जानती हूं तुम उसको जानती हो जानती हूं वो गरीबो का मसीहा कहलाता है मैं उससे प्यार करती हूं अरे पापने पाप करते है। अरे पूरा समान लेकर इधर आ गई इधर ही रहने के राद है क्या हां बिलकुल सही सोच है 24343 यह सामान जर अंदर लेकर जाओ क्या बोल रही हो तुम इस घर में तो क्या अपूरे मुहले में कहीं नहीं रा सकती देखो, कुछ जादा ही बोल रहे हो तुम, अगर तुमने मेरा सामान अंदर नहीं रखा, तो तुम्हारा सामान बाहर फिक्वा करोंगी अरे बापरी, भाई, वो गड़िश का है? ओ, लेडिज होस्टल, क्या बात है, आप यहां क्यों आई है? नमस्ते सर, कर राट जो आपने हंगामा किया न, इसलिए वार्डन ने मुझे होस्टल से निकाल दिया सो क्या, वार्डन ने तुम्हें सच मुछ निकाल दिया? सच में, निकाल दिया, एक तो अकेली लड़की, उपर से जवान, जाओं तो कहां जाओं समझ नहीं पाएं, इसलिए यहां चली आई, अगर आप मुझे अपने घर में रख ले तो मेरे घर में? देखो, मेरे घर में कोई जगह नहीं है, अपना टाइम वेस मत करो, दूसरी जगह ढून लो बाहर रहोंगी, तो मेरी इज़त को बहुत खत्रा है सर सर क्या तेरे बोड़िगाड है, हाँ, चाल चाल निकाल इधर से चाल बस तीन मेंने के लिए, मुझे यहाँ पर रहने दीजी, मैं डॉक्टर बन जाओंगी सर, नहीं तो, मेरी पढ़ाई पुरी खराब हो जाएगी सर, प्लीज, आप मुझ पर ना सही, मेरी पढ़ाई पर तरस खाये सर, आप मुझे यहाँ रहने दो, प्लीज भाई इसकी बातों से पिघलना मत, यह तेजाब है तेजाब, चाने दोनों भाई, अकेली लड़की है, देखो, वैसे में अंजान लड़कियों को नहीं रखता, पर तेरी पढ़ाई का मामला है, इसलिए रख रहा हूँ, कोई उल्टी सीधी हरकत मत करना, पढ़ाई पर ध मेरे नम संधिया है, मैं डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए शेहर आई हूँ, होस्टल में थोड़ा प्रॉब्लम थे इसलिए, पढ़ाई का नाम सुन लिया, तो सामभा न इधर घर पे रहने के लिए हामी भर दिया, ठीक है, इसे अंदर ले जाओ, लेकर जा रहा प्रवेश किया है, दूद उबालोंगी फिर उसका खीर बनाऊंगी, क्या खीर? नहीं हमारे सामभा को दूद घर पसंद नहीं, देखो, यह खीर को इमामूली खीर ने, ऐसा खीर बनाऊंगी कि सामभा उंगलिया चाटते रह जाएंगे, मैं उसको अच्छी तरह जानता तुम चालेंज करते हो? ठीक है, मैं हार गई, तो तुम्हें लिप टू लिप किस दोई, तुम हार गए, तो तुम मेरे सारे कपड़े धोगे, ओके देन? तुम्हें पहने हुए कपड़े समेठ धो डालूँगा, लाइब बवाई से मू धोकर, क्लोज अप से दाथ होया है किसके लिए रेडी होना? ओ मेरे सपनों के राजकुमा, जरा अपने लुंगे के समालो, एक बाद बोलू, तुम में थोड़ा शर्म कम है ना? वर्दों के भी शर्माना चाहिए, वो लोगों के बीच में नहीं, तुम्हारा मत्तमा मैं डड़ा हूँ? येस, मैं सांभा को ख ये मामूली खीर नहीं है, स्पेशल खीर है, स्पेशल खीर है, देखाओ, चलो धो, ये तेरे अकेले के कपड़े हैं या पूरे होस्टल के कांट्रेक्ट हैं ये, सम मेरे हैं, क्या ये भी मुझे धोने हैं, कोई जरुरत नहीं, इसे मैं तुम्हारे गुरू से धुलवाउ झामा, ओुम्हारे थसाओर। नमसे यार नमसे मिल गए हम मिलते मिलते तमसे नमसे यार नमसे को गए हम तेरे रस्थे तूने चो देखू एक तेर फेखू दोदे में तरहा हिस्तिया इसे शादू का पहरा मुझ पेता कहरा तेर लगी हमको नमस्ते नमस्ते ये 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 दिल हो गया तेरा और तू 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 हो गया मेरा दे दे अब चैन मुझे दे अपने दिन और सब देन मुझे दे नमसे नमसे यार नमसे तिर गड़े हम मिलते बिलते नमसे नमसे यार नमसे खो गए हम तेरे रस्ते अगरी से व sacrifice टुमाई थे 50 मिस्जासे लवका किस यार थे। मेरी लैज्रा, जाहिए जो तेने, सब है तुमारा दीचाहे तोड़ तुम्हें सारी कसमे, कुछ भी नहीं आज मेरे बसमे आरे क्या झू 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 सोच दू क्या दे, मुझो छू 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 के शोला बनाते आ तुझे प्यार करना जिखा दू, तुझे कली से फूल बना दू जो है मरती तेरी आजी कर ले, मुझ को अपनी बाहों में मरते ले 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 दिल मेरा ले आरे ले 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 जा मेरी ले ले ये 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 दिल हो गया तेरा, और तू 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 हो गया मेरा नमस्ते, यार नमस्ते, मिल गए हम मिलते मिलते नमस्ते, नमस्ते, यार नमस्ते, को गए हम तेरे रस्ते तक हरनी, ओंदा जंदा तक तक हरनी तक हरनी, ओंदा जंदा तक तक हरनी आउदा जंदा पाक्त पाक्त हरनी तेरी जवन होश ले गए वला मुझको मद होश कर गए वला अभी देखा तूने कहा मेरा जल्वान इशादा पर दू रोक दू हो वा धिवुस्न तेरा आग है वला जहरीला कोई नाग है वला तू है मझनू वेजा में तेरी डला मेरी पह भूब बै तु मेरा छैला तेरा यावन बैटाए मुझे को उपसाए मुझे को तू किया सोचे खरवाने आजा जलती शम्मा में तु समझा आज जाने जान को जाए हम यहाँ तूजे के हो जाए हम यहाँ नमस्ते यार नमस्ते पिल गए हम मिलते मिलते नमस्ते है यार नमस्ते को गए हम तेरे रस्ते पूने जो देखा एक तीर फेका जो दिल में उत्रा आहिसे आहिसे शादू का पहरा उस्पेता कहरा तेरे लगी हम को समचते को मचते नमस्ते बाबूजी नमस्ते कांतामा ये लड़की को है? ये मेरी बेटी है बाबूजी लक्ष्मी अगर आपके पास कुछ काम मिल जाता हूँ ये क्या है कांतामा? तुमने ही तो कहा था कि तुम्हारी बेटी दसवी क्लास में पासो साट मास्क लेकर आई है। पर इतनी अच्छी पढ़ने वाली लड़की को पढ़ाई छोड़ा कर काम पे क्यों लगाना चाहती है। ये पढ़ना तो चाहती है, मगर हमारी हैसियत नहीं बेटा। देखो कांतामा, पढ़ाई के लिए हैसियत नहीं लगन चाहिए। और फिर एक करोड़ पती दूसरे को करोड़ पती नहीं बना सकता, पर एक ग्रेजुएट सौ लोगों को ग्रेजुएट बना सकता है। पैसा तो हाथ का मैल होता है और पढ़ाई जीवन की राश्य है। जिसमें सरस्वती का वास होता है, उसके लिए लच्चमी नहीं होती है क्याकर ठुकराऊ मत। देखो बेन, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा। आज मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, इसी तरह तुम कल चार लोगों को पढ़ाना, एक भूखे को खाना खिलाने से ज्यादा, पुन्य का काम है एक अनपढ़ को शिक्षा देना, रिमेंबर दस फार एवर, एड़ एवर, एड़ एवर। देखो भाई, आपकी जीप को चेकाचक चमका दिया है, अजकल तुझे दोने की आदात को ज्यादा ही पढ़ गई है, आजकल को ज्यादा ही बोलने लगे हो तुम, तुम्हें नहीं, इन्हें बोला है, आप कहीं बाहर जा रहे हैं, हाँ, जीप निकाल कर आदमी बाहर ही ज जब चड़ेगी तब देख लेंगे, तुम बैठो, भाई, ये सब नर्स हैं क्या, वो डक्टर डॉलिंग इंजेक्शन दोगी क्या, इडियेट, भाई, उसने आपको गाली दिया, अबे, ओ पागल, ओ गाली कहां देकर गई, ओ तो मुझे बड़े ही प्यार से मुन्ना भा अरे ये तो सामबा की आइटम लगती है, अरे बापर, अरे हम लोगों ने कहीं सामबा की आइटम को छोड़ा तो नहीं न, अच्छी तरह याद कर ले, कहीं गड़ पर लोजा, ये तुछी भग रहा है, इच्छी होट, कल से अपने को इस कॉलेज की तरफ देखना भी नही कॉलेज छुटने के बाद आना, छुट्टी लेकर मत आना, टाइम हो रहा है, जाओ क्लास में, ठीक है सार, वो देख जा रहा है, इधर मत मानना भाई, वेडिकल कॉलेज में तेरा क्या काम, दोस्तों से मिलने आया था, बचपन से मेरे माबाप की यही इच्छा थी कि मैं डाक्टर बनू, मगर किसमत ने मुझे गुंडा बना दिया, अपने माबाप की आत्मा की शान्दी के लिए कभी कभी वाइट कोट पहन कर आ जाता हूँ, आपने चश्मा उतारा, मैं कोट उतार रहा हूँ, भाई, एक बात कहूँ, आपने मस्ता आइटम पटाया है, नहीं भाई, मैं कभी नहीं दिखूँगा, मैं जा रहा हूँ, भाई, संध्या तो आके उसके घर में सैटल होई गए, घर में तो सैटल होगे, अब अपनी शादी सब कि तनी जल्दी शादी का फैसला भी कर लिया, मैं हमेशा फैसला सोच समझकर करती हूँ, शादी करने के लिए मैं उसके घर गई, एक बार सोच ले, इतनी जल्दी फैसला मत कर, मैंने जिसाइड कर लिया, शादी करूँगी, तो सामबा से करूँगी, नहीं तो किसी और से नहीं कावाक्षी कॉलोनी चलना है, चलोगे, जी, जी, नमस्कर भाईया, नमस्ते, सामबा कहा है, ओडर लेने दुसरे शार गया है, राप तक आ जाएगा, क्या नाम है बेटी तुमारा? संध्या, इधर क्या कर रही हो? मेडिकल की पढ़ाय कर रही हूँ, कौन सी गाउं की हो? गाजियाबाद की, खाना अच्छा बनाया, सामबा को भी खिलाना एक बर, मैं तो उसे जिन्दकी बर खिलाने के लिए तयार हूँ, मतलब तुम सामबा से प्यार करती हूँ, मामा जी, मामा जी, सामबा बेटा, कर दो कर दो जी, सामबा जी? सामबा? Samma, अटा? वहां से काली हो? जड़ा, वहां वहां से काली हो? Samma, वहां पेखुए, तो अिस तरा क्यों करें? जलहेखें, प्रफंड़ेखें, जल्थेता, जानें.. नहीं, Samma बैनलोगों को नहीं चोड़ोंगा, ममा तुम यहां क्यों आए हो दादी नो मुझसे कहा कि देख कर आए कि जंदा हो और ये भी कह देना कि अभी मरने वाला नहीं हो कब जा रहे हो खल सुभा जाओंगा अगर तुम सांभा से प्यार करती हो तो तुम उसे शादी कर लो देखो बेटी वो अपने गले में वेश रखकर जी रहा है तुम उसके गले में अमरित भर सकती हो डाओंगा हो बाँ कि अ कि उसतनु अ हे मातर, तुमसे यही प्रार्थना करता हूँ कि सांभा की रक्षा करना और उसे सही सलामत इस काउं में भेजना भाई, आप सांभा के पास गयते हैं भाई, वो आपस कब आएगा? वो आएगा, बहुत चलता आएगा, और यहां सुन अपने हाथों से पूछेगा अमगार भूज़े से रहा? लेद बाबो, मुआ अन्ना तिन दे, मल्ली तिन लेदे भाई, आगे, भाई, आगे, भाई, आगे बीविया प्यार कर रही हैं अंदर सलाखे ही सलाखे हैं और बाहर साथ साथ बीविया, अंदर दुख ही दुख है और बाहर सुख ही सुख एए तुम लोग इस तरह शर्मा क्यों रहे हो? जाने दोने बाईया चोटे बहुशो कहा है ठोटे भाईया हस्पीटल में, लेकिन क्युग यह रह भाईया भाई, बहुशो कि मेरे भाई की हालत फाई इसमें सामभा की कोई गलती नहीं है मैंने इसको बहुत समझाएथ उसके एरिया में मत जाना लेकिन यह माना ही नहीं रहता कहां है आप उहां किसलिए जाओगे वो कहीं भी रहता है अगर आपको कुछ हो गया आपके सातों भी बिध्वा हो जाएंगी इस वक्त वो कहां मिलेगा बताओ कि छलू तो बाईया बैठे मैं देखा रहता हूं बैठे ना हो तो ही अच्छा है बाईया सांभा है क्या नहीं है नहीं है बहुत्य नहीं बहुत बाद में देख लेंगे चलो हम लोग चलते हैं यह कौन है कि सांभा की आइटम है उसको देखना मत नहीं तो घबड़ हो जाएगा लड़की को उठा लो अरे बाप ने गया का अरे इसके वह लड़की को उठा लेंगे तो सांभा आपनी आप चलाएगा जरूर आएगा आप मुझे यहां पर लेकर क्यों आए हैं तु घबरा मत सांभा को बोलाने के लिए तुझे यहां पकड़कर लाया हूँ तू चिंता मत कर एकदम चिंता मत कर समझी सिस्टर कैसी हो ए तुम लोग क्या देख रहे हो मुझे उधर करो चलो ए तू क्या देख रहा है ए देख ली की चीज़ है क्या चल उट समझते नहीं सांभा को पता चल गया ना तो सब के टुकड़े टुकड़े कर देगा सिस्टर लो ये पिलो ये ब्रांडी नहीं है सिस्टर इसे खास करके जिव सेंटर से आपके लिए लाया हूँ यहां आपको कोई प्राब्लम नहीं होगा सिस्टर सिगरेट पी सकता हूँ क्या नहीं आपको मैंने आज तक जिन्दगी में किसी से विंती नहीं किया सिस्टर स सांबा से मेरी शिकायत मत करना सिस्टर, क्यों? सांबा से डरते हो? बिल्कुल, बहुत डर लगता है, क्यों? सिस्टर, मुंबई में अंटाफिल इलाखा पता है, चानती हूं, मैं उस इलाखे का दादा हुआ करता था, पबलिक मेरे नाम से धर-thर आती थी, पुलिस को इतनी इज़त नहीं मिलती थी जितना की मुझे मिला करती थी वही मैं जब वाइड शट और जीन्स पहन कर मैं मार्केट में निकलता था तो लोगों की बोलती बन कि अधर कर रहा है चाल पासे निकाल चाल कि मगर एक दिन सिस्टर भाय पढ़नाम नमस्ते नमस्ते अरे तुम लोग रहे मार्केट में उधर वा सोली करो चलो आज केल हर्या नहीं दिखाई दे रहा है कोमा में है कोमा आज तक फुल स्टाप तो सुना था एक कोमा क्या होता है रहा वोली तो आदमी अपने होश में नह चार किलो रख ले अवे ऐसे क्या खूर रहा है संगम नगर का सत्या हूँ अवे विरार में मारेंगा तो चच गेट में जाके गिरेगा समझा क्या चाश्मा निकाल चाल और उस दिसे मैं सच मुछ में चला गया कोमा और दो साल के बाद वापस आया हूँ अगर आपने मेरी कंप्लेंड की तो मैं तो सीधा मनी जी कहां पर है अपने ऑफिस में बैठें सीधा जाईए भाई संभाय आया है वो आ गया सामबो आप क्या होगा सिस्टर मैंने आपके साथ कोई पत्तम ही जी नहीं कि मेरे शिकायर मत करता है नमस्कर सर मेरा नाम सामबा है सामबा नाम सुनके सोचा था कोई हट्टा कट्टा आदवी होगा लेकिन तू तो एकदम बच्चा निकला तूने मेरे भाई को क्यो मारा इतनी हिम्मद कहां से आई तुछ में सर ना ये प्रदेश मेरा है ना ही भाषा न शहर हम यहां चार पैसे कमाने आए हैं सर लड़की यहां पढ़ाई करने आई है इसको रहने की प्रावलम थी इसके लिए थोड़ी जगह दे दी मेरी गलती की सजा ऐसे क्यों और मैंने आपके भाई को मारा ये मेरी गलती थी मै माफ ही चाहता हूं माफ कर दूं हां तुने मेरे भाई को मारा और तुझे माफ कर दूं मैं एए बोला ना गलती हो गई अब डिसकाशिन क्यों एए तुम यहाओ भाई बुला रहे है जो हग है वो इधर नहीं आएगी अधिक बीपी मुद पढ़ाओ बीपी मुद पढ़ाओ अविफेस नी इद्जट कर रहा था अजुक belong ते लाओ किसा मैं दो जाओ हो ऊग्यों कि एघ जाओ में सुटोू मैं fireworks मादिए आफ हमनों भीदोर का ना झाओ टोषा ।ा जाओ में तुकालर मोस्तों उदलिए तुक्छ। आओ मैया हो जाओ इटकी बेत जाओ मैं परक झाल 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 इधर पीने के लिए एक पेग नहीं मिल रहे है और इधर हजारों पेग खराब हो रहे है लुद पेड़को के लिए पावर के लिए पावर के अरे है तुर्ण के लिए अरे है तो आपेड़को के लिए अरे है गुंडा है तो यह है तेरी गुंडा कर दी तेरी जखह पर आकर मारा इससे कहते हैं दादा गिरी आग को छुओगे तो जल जाओगे और एक बात मेरी कान खोड़कर सुन लो कि सांबा से टकल लोगे तो जिन्दा नहीं बचोगे मर जाओगे सारे के सारे शराब मनाने वाले कोमा में चले गए पूरी की पूरी शराब खराब हो गई अब तो सिर्फ बोतल बचिए मनी भाई मनी भाई मनी ए मनी कोमा में चला गया कितनी भार बोला था सांबा से पंगा मत ले मत ले लेकिन आप तो मेरी बाती नहीं सुनते नतीजा देख लो शीशे कितना चकना चूर हो गए कोमा में चले गए तो सोना मैं ले लेता हूँ आप तो कोमा में गए ही नहीं हो आप तो पहलवान हो आपकी क्या बॉड़ी है भाई अगर आपको दुबारा मारेगा तब भी कुछ नहीं होगा इस लड़के को किस चीज पर खमंध है अगवान मेरा सामबा मेरा सामबा कहा है वो जहां कहीं भी रही बस उसे सही सलामत रखना प्रभू नमस्ते जी आवो जी पंद्रा अगस्त तो आड़ा तरीपाल खत्म हो रहे है तुसी अपने शैर जा सकते हैं भाया आपके तरीपाल का समय खत्म हो गिया भाया जी लगता है अपने सेट जी अंदर बैठे हुए है नमस्ते जी माल, माल किदे रहे हैं? सब जाइदाद और अपने सभी परिवार वालों को खोच चुका हूँ का महलो मेरा करता था अब उजाल खंडरों में रह रहा हूँ आपने जो पैसा दिया है मैं उसे लोटा दूँगा बस थोड़ा और सबर कर लीजी आप अगस्त पंदरा तक रुख जाइए मेरा सामा मुझे मिल जाएगा मैं सारा माल दे दूँगा आखरी चांज भाया क्या सामभा आएगा? आएगा वो जरूर आएगा वो शेर है मुझे पूरा यकीन है और मेरी जाजाद वापस दिलाएगा देखो संध्या तुम इस शेहर में पढ़ने आई हो और मजाग में मेरे घर ये मजाग मजाग ही रहे प्यार में न बदले तुम मुझसे प्यार करो या ना करो मैं तो तुमसे प्यार कर सकती हूँ न? भगवान ने इंसान को दो आखे दो हाथ और दो पैर दिये हैं लेकिन दिल एक ही दिया है तुम्हें पता है क्यों ताकि किसी एक को दिया जाए और तुम्हें पता है तुम मेरे दिल में नहीं हो और उसी भगवान ने मुझे भी एक दिल दिया है सामवा और इस दिल में तुम ही तुम बसे हो ये तुम अच्छी तरह से जानते हो संध्या, प्रीज, भूल जा तुम्हारी जाजत लेके प्यार करूँगी तो वो प्यार नहीं होगा तुम्हारी कहने से प्यार करना छोड़ दू तो वो सच्छा प्यार नहीं संध्या, पागलों जैसी बात मत करो अगर मेरी बाते तुम्हें पागलों जैसी लगती है तो मैं क्या कर सकती हूँ मैंने तुम्हें चाटा नहीं मारा एहसास कराया है प्यार के नाम पे अपने आपको धोका मत दो मुझे उमीद है कि एक नएक दिन तुम मुझे से प्यार जरूर करने लगोगे चिक चिक मामे चिक मामे गयर दिल रबा कर में क्या खावा मेरी चाहत में मैं तो गई बापा हुआर मैं दिवाना देरा ओ जाना किया ये तुने क्या जाद उटोना कया रे दिल रबा कर में क्या खावा मेरी चाहत में मैं तो गई बापा हुआर मैं दिवाना देरा ओ जाना किया ये तुने क्या जाद उटोना तो और जा हॉ जड़ता है आखों से कर डाला है तो ने इशारा क्या आखों से कर डाला है तो ने इशारा क्या सब हो चुका है तेरा अब है हमारा क्या जोरी जोरी तुने दिल को चुराया है ए आखों में नीदों में तुहीं सभाया है खाहों में तेरा है आना जाना दूर एक पल भी अब तुन जाना कया दिल रपा घर में क्या तौपा तेरी चाहत में मैं तो गई बाबा । नां! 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 पेड़ी स्टायर पेमें हो गई दिवानी रे पेड़ी स्टायर पेमें हो गई दिवानी रे तुम मेरे रिल का राजा है तेरी रानी रे मेरी धड़कन है तू मेरा जीवन है तू कुछ और ना दे तू मेरा दरपन है तू प्यार में जानम दिल मेरा डूबा आशक तू मेरा में तेरे में दूबा कैयार दिल रबा गर में क्या तावबा तेरी चाहत में तू गयी बाबा गुवर में दिवाना देरा ओ जाना किया ये तुने क्या जाद उटोना सौनी जी मैं और सामा हम दोनों ही बरसों से बनवास की जंदगी गुशार रहे हैं कर हम दोनों का बनवास खत्म हो रहा है मेरी प्रोपर्टी मुझे मिल जाएगी शुक्रिया भगवान क्या भया अभी तक सामभा नहीं आया इंसान समय के साथ चलता है समय इंसान के साथ नहीं भाई भाई लगता है जिन्दा है भाई जल्दी उठाओ सामभा वहाँ चलता है जलो कर चलो मेरा प्यारा सामा मर गया मेरा सामा मर गया मेरा जिगर का टुकड़ा मर गया उसको मारने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया हजारों आदमियों को भेजा लेकिन सब के सब वापस आ गए लेकिन भगवान की किरपा से सामा ने ताकत पर भरोसा कि और मैंने भगवान पर इसलि बाई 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 समावी भी जिन्दा है उसका हिलाज उसके घर पर ही चल रहा है नहीं नहीं वह कैसे बच सकता है ऐसे क्यूं चिला रहो भाई ए भाई अपना सर बाद में फोड़ना पहले वहां भाग चलते हैं जहां से आये हैं खाले बहुत खाले पिताजी आप अधायों कितना महत्तों क्यों देते हैं क्योंकि मुझे उसका मुल्य पता है डॉक्तर सब जड़े दर आए अभी कैसा है संबा अभी ठीक है मगर खोन बहुत ज़्यादा भगया तो हस्पिटर में शिफ्ट कर दीजिए उसको यहां से ले जाना सेफ नहीं है उसे कुछ हो गया तो जंता को कंट्रोल करना मुश्किल है उम्रों में छोटा ही सई पर लोगों के लिए वो भगवान है इस पे सब आप कहते हैं वो भगवान है भगवान की कभी मौत होती है क्या डाक्टर की दवा से जादा लोगों ने दीपक चलाया क्यों पता है तुझे क्योंकि तुने हमारे घर का चिराग मुझने से बच्चा आया मेरे पोते को बच्चा ले भगवान वह हजार लोगों के घर का चिराग जलाएगा दाधी माँ मेरा नाम संधिया है मैं स्पी मोहंदास की बेटी हूँ मैं यह और नंदिनी साथ में मेडिकल कॉलेज में पढ़ा करती थी नंदिनी से सांबा के बार में मैंने बहुत को सुना था उन लोगोंने सांबा को इतनी बेरहमी से मानने की खोशिश क्यों की ये बताये दाधी का इनसान कैसे बन गया दाधी मा सांबा का मन बहुत कोमल था बीकिन उसी सांबा को हालात में अ सिटी कॉलेज के कैप्टन मिस्टर राजीर उधर रेज्डर स्पाइनी लड़की के देख अच्छी है बहुत अच्छी है वो मेरी गर्लफ्रेंड है मैंने उसे कब जीतने का वादा किया है ये मैं शार्जा सेफ रहेगा बच्चू मैंने भी अपने उपर बैठे दादा जी से प्रामिस किया है कि जिन्दिगी में कभी हारूंगा नहीं और सामा ने अभी तक अपना वादा निभाया है हारने को तयार हो या पीछे मुड़कर चलते बनो अपने को ये मुड़कर चलते बनो हुई जाओ टीजा एंगा एंग! जाओ पाल माओड़ी एंग! एंग! कि अच्छ पिसाद यह हमारे कॉलेज का हीरो है पढ़ने में लड़कियों को रुलाने में मस्ती करने में सब में नंबर वन है तुम धन्मराजी के बेटे हो ना जिया सर मैं तुमारे पिता जी को जानता हूं वो बहुत नेक देल इंसान है इस तरह उनका नाव रोशन देख धन्यवाद सर अगया रहे रास्ता क्यों रोका है कब दे कर जा हारने वाले को कप नहीं चपल मिलती है हट पीछे कब दे जा यह ऐसे मनने वाला नहीं है बज़ा दोगे बेकार भंगा लेने में क्या पायदा ह हमें साइड हो लेते हैं बज़ा दो इनका बेंट जो रहे हैं क्या कहा जल्दी में था इसलिए जा रहा था समझे गलत प्रेमी में मत रहना कि भाग रहा हूं इस ट्रेन को निकलने में चार मिनिट लगेंगे तब तक तुम्हारा गेम बज़ा देता हूं आज आप कर देता है कर दो कर दो है कालेज में पड़ता है इस लिए इस बार छोड़ रहा हूं लेकिन दुबारा मेरे रास्ते में आया तो सिंधा कार दूँगा याद रखना क्या मारा कमर जी अब तो वो किसी ट्रीट्मेंट के काबिल भी नहीं रहे अच्छा हुआ मैंने उनको मार दिया अगर यही हालत उन्होंने मेरी की होती तो यह बताओ कि उसमना मैं क्या करता तुम्हें कौन मार सकता है कमर जी माल लो किसी ने मुझे मार दिया मैं जिन्देगी मौश से खेल रहा हूं तुम तो डॉक्टर बनने वाली हो ना बताओ क्या करूँगा ऐसे वक्त में हिम्मस से कम लेना चाहिए कोई पानी दे तो पानी नहीं पिना चाहिए और इस बात पर खास देन देना चाहिए कि जहा कर देना चाहिए कर देना चाहिए कर देना चाहिए आसों में तेरी खुश भूँ आँखों में जहरा तेरा देखू जहां तुछे देखू अंसु है जहरा तेरा तुम मेरी जान हो मेरा अर्मान हो तुम मेरी जिन्दगी मेरी पैचान हो चाहँ भी जाओ मैं तेरा दी साथ हो अभीर कल्बी मुझे होना ना कफा अरे जब तक क्यों जाओ कुछ को ही आरा नहीं तुम बिल जिना एक लम्हा गवारा और तुम सा नहीं कोई मुझ को है प्यारा मेरी दिल पे लेखा है जनम नम तुम्हारा मेरी सांसों में तेरी खुश्बू आँखों में जहरा तेरा देखू जहां कुछे देखू अज़ू है जहरा तेरा लाखों में तुम को ही मैंने चुना तेरा ही सपनाया मैंने बुना चाहे क्या मुझ पे तुने जादू गिया दिल राच बोले जया दिया पिया दिवाना दिल ये चाहेगा हमेशा दिल तेरा ही है प्यासा कित दिन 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 दिनदे मेरी सांसों में तेरी खुश्बू आँखों में चेहरा तेरा तेरे ही सादगी ने मुझे छुआ दीमाना यार मैं तेरा हुआ वदा है जाने जा हम मरके भी हुगे ना जुदा दिन दिन मेरे साथों में तेरी खुश्बू आँखों में तेहरा तेरा तुम मेरी चान हो मेरा अर्मान हो तुम मेरी जिंदगी मेरी पैचान हो जानी जाओ मैं तिन दिन सत हो कभी एक पल भी मुझे होना ना खुपा जी जाजी आप तूरे पैसे इस बंजर जमीन पे लगा रहे हैं क्या ये उपजाओ बनेगी तुम इसे बंजर समझ रहे हैं मगर मैं इसे सोना समझता हूँ देखना ये जमीन एक दिन बहुत उपजाओ बनेगी ये इसके फसर जायेगा उससे मैं यहां के सभी बच्चों को शिक्षा दिलवाउंगा क्या और? सुनाया कैं सिनेमा हूल के मालक को मारा तूने? फिल्म देखने क्या तो टिकेट माँगा था डिकेट मांगेगा ना? मार देगा क्या? मर जाता तो? मरने के लिए ही तो मारा था सुना है तेरा बाप बंजर जमीन खुदवाने में पूरा पैसा लगवा रहा है अगर ऐसा ही करता रहा ना तो कंगाल हो जाएगा भीक मागेगा कुछ नहीं भाई वो घर में नहीं काम वाली आई है उसके साथ अपना छोटा मच्ति कर रहा होगा तो किदर जा रही है उसका काम है करने दे तेरे ससुर ने दहे देकर तेरी से शादी करवाई है ना इतनी सुन्दर बीवी दिया है लेकिन फिर भी तू है कि उस बंजर जमीन खाना है ना कभी भी भीकनी मांगेंगे खाना खाना इसे खाना दो क्या रहे लड़की कैसी है अच्छी है जान के रोह मत पहन ससुराल में हमें सुख मिले इसके लिए किस्मत चाहिए जो सब और्थों की नहीं होती इधर जो भी होता है उसे पेट में छुपाना चाहिए नजर नहीं आना चाहिए मुझे कुछ भी बोले तो ठीक है दिदी लेकिन मेरे पिताजी और भाई ने क्या गुना किया है बोलो उन्होंने तुमें इस घर में ब्याह कर भेजाए यहीं उनका सबसे बड़ा गुना है जब माबाप घर वाले बेटी की शादी करते हैं तो बड़ा घर देखते हैं, ये देखने की कोशिश नहीं करते, बड़े लोगों की सीने में दिल है या नहीं, सब जान के खामोश रहते हैं अरे यहाँ पर तो छुट्टिया खत्म हो गई है, मगर मैं नहीं आ सकती, प्राक्टिकस जालू हो गया है डॉक्टर बनकर गले में स्टेस्कोप डालने से बहतर है, कवर जी मेरे गले में मंगल सुत्र बांदे फिर से शुरू कर दी न, अपनी कवर जी की रामायन अरे तुम्हीं ये रामाइन लगता है अगर मेरी कवरजी जैसे तुम्हारे पास होते तब तुम्हें पता चलता एक बज़र अपने कवरजी को फोन देना मैं यहां सुनके आवाज सुनकर पता लगाती हूँ कैसे हैं तुम्हारे कवरजी मैं फोन नहीं दूगी, क्योंकि तु चालू है बकवास बनकर फोन दे कवर्ची, मेरी सही आपसे बात करना चाहती है हलो, सांबा शिवा रेड़ी? पता है, सांबा शिवा रेड़ी आपको सब सांबा कहकर पुकारते हैं सुबह पांच बजे उटकर आप साथ बजे तक एक्सरसाइस करते हैं उसके बाद नहां दो होकर आप नाश्ते में डाल खिचरी खाते हैं और उसके बाद आपको लेज आते हैं अरे नहीं, मैं ये सब नहीं खाता मुझे सब कुछ पता है, छूट मत बोलिए अब हर रोज, कॉले से आने के बाद सबसे पहले बैटका खीर खाते हैं है की नहीं? ठीक कहा, और अभी भी खीर खाता हूँ सुनो, अगर प्रोफेसर की बाद इतने ध्यान से सुनोगी तो पढ़ाई में आगे बढ़ोगी और सुनो, लड़कियों को इस तरह अंजान लड़कों से फोन पर बात नहीं करनी चाहिए सुनो, ये दोबारा फोन करें तो मुझे मत देना ठीक है, प्लीज क्यों रे? कैसी है फिनिशिंग टच? तेरे कवर जी की आवास बहुत प्यारी है सोचती हूँ कि एक दिन तेरे कवर जी को लेकर मैं गूमने जाऊं, चीची बेशरों, चल फोन रख नंदिनी बहुत लग्की है उसे सांभा जैसा पती मिल रहा है जो सही माइने में अच्छा इंसान है नंदिनी को पठाकर उसके कवर जी से तो शादी कर ले, अगर वो राजी हो जाए तो शादी कर लोंगी अरे, तू इंटर्व्यू पर गया था, क्या हुआ? दो दिन बाद लेटर आ जाएगा खाक लेटर आएगा, इसे इंटर्व्यू से ज़्यादा घर के काम में दिल्चस्पी है हाँ, आपके आदते आ गई है हाँ, हाँ, मेरी आदते तुझ में आ गई है लेकिन तेरी आदते तेरे बेटे में न आए जी जाजी, नंदू डॉक्टर की पढ़ाई छोड़कर हर वक्त कमर जी कमर जी कहकर पीछे पड़ी रहती है मुझे बहुत tension हो रहा है tension की क्या बात है दोनों की जोड़ी, तोता मैना की लगती है आप ठेटे लड़की का बाप मैं लड़की का बाप हूँ, किसी दिन हाट अरड़ एक हो गया तो तो फिकर मत कर नंदु बेटी मेरे घर की बहु बनेगी लिट तो गई टेंशन ने जम के कहूंगा बुडिया कहीं की, दो जवान दिलों के बीच में सो गई है इतनी भी आकल नहीं है इसमें कि बातरूम में जाए हमें मौका दे मौका दे रही हूँ कहां जा रही हो दादी बातरूम जाने के लिए कह रही थी न नहीं दादी मैं भी तुम्हारी उम्र से इस उम्र तक आई हूँ चल हट, पुझे कहांनी मत सुना कमर जी कमर जी उठो न, कमर जी कमर जी जेक और पप्पी दो न अभी कोई फायदा नहीं, अभी सोने दो 12 बज़े जब दादी जी सो जाएंगे उसके बाद हम दोनों मिलकर बाहर चलेंगे, बाहर नहीं, क्यों मुझे टर लगता है, कुछ हो गया तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा सच में कुछ नहीं होगा न, उपर चलेंगे न, हम दोनों मिलकर कुछ नहीं होगा और अगर कुछ हो गया तो फरोसा रखो वैसे भी तो हम शादी करने वाले हैं ना कुछ नहीं होगा चलो चलो ना आजाओ तुम दोनों कहां जा रहे हो अरे दाधी तुम अभी तक सोई नहीं पता है मैं जा रहा था तो यह मेरे पीछ आ गए मुझे कुछ नहीं पता है नाठक बन करके चुक्चाप सोजाओ इधर कैसे आये राजता भूल गया क्या खाना लाया हूं क्या पिताजी अब टाइम पर आके खाना नहीं खा सकते वहां दाधी मेरे धिमाग खाती है कह रही थी हपते फर से खाना घर पर नहीं खाया है खाना खाने के लिए 20 किलोमेटर जाना पड़ता है और रोज ही तो खाना खाते है इधर जो भी मिलता है खा लेता हूं और आज तुम कॉलेज जी नहीं गए बेटा अरे रोज तो कालेज जाता हूं आज कहीं भी पढ़ लूगा जी जा जी यह आपको टिफिन पहुचाने के लिए अपनी पढ़ाई चोड़कर बैठा है और इसके पीछे मेरी बेटी अपनी पढ़ाई यह दोनों का कुछ नहीं होना जी ज्यादा बो लोगों की तरह बम और तलवार लेकर घूमा करता था पर तुम्हारी मा बहुत पढ़े लिखी थी उसे पढ़ाई से बहुत लगाओ था वो पढ़े लिखों की बहुत इज़त करती थी मुझे सिगनेचर करना सिखाने की बहुत कोशिश की तुम्हारी माने जब तुम्हार तुम्हारी मा के पेट में अचानक दर्ध होने लगा और वो दर्ध से गिर पढ़ी बेटा जल्दी से जाके डॉक्टर को फोन करें हमनपढ लोगों को ये भी नहीं मालुम था कि शुन्य पाच पर फोन करने से एम्बुलेंस घर पर आ जाती है हमनपढ लोग बस देखते ही रह गए तुम्हारी मा जो पढ़ सकती थी वो उस वक्त कुछ भी बोलने की स्थिती में नहीं थी तुम्हारी मा को एम्बुलेंस मिले जाना चाहिए था मगर हम उसे ट्रेक्टर में लेकर शहर गई तुम्हारी मा मरते समय ये बता कर गई कि इंसान के लिए पढ़ाई कितना जरूरी है तुम्हारी इतनी सारी तलवारों में से कोई भी तलवार मेरी जान नहीं बचा पाई ना गर तुम्हारे हाथ में कलम होती तो एक पैसे वाला दूसरे को पैसे वाला नहीं बना सकता लेकिन एक पड़ा लिखा इंसान हजार इंसानों को पड़ा लिखा बना सकता है पैसा हाथ का मैर होता है पर जितना बढ़ोगे उन्हेती उतनी ज्यादा होगी इंसान के लिए अन्यदान से भी बड़ा, महादान होता है विद्या का दान करना, अपने सबी लोगों को तलवार छोड़कर पढ़ने के लिए प्रोचाहित किजिए, उस ये समझाईया, मेरी ताकत और पैसा कुछ भी तुम्हारी मा को नहीं बचा पाया बेटा, आज कल तो लोगों ने पढ़ाई लिखाई को पूरी तरह बिजनस बना लिया है, आज कल कॉलेज में लाखो रुपे दे कर भी सीट नहीं मिलती, ये अमीर लोग जो काम आज तक नहीं कर पाए, वही काम हमारे परिवार को करना है, अब मैं आपके साथ ही रहूँगा, यहीं काम करूँगा, तु यहाँ पर क्यों रहेगा, तेरी पढ़ाई खराल होगी, नहीं पिता जी, मा ने कहा था न, एक पढ़ेगा तो हजारों को पढ़ाएगा, अगर पूरा गाउं पढ़ लिख्या तो तेश क्यों नती होगी? चार फिट और खुदाई करेंगे तो ग्रेनाइल निकलेगा, और बाजार में इसके अच्छी किमत मिलेगी, इससे आपका सपना पुड़ा हो सकता है, यह तो बहुत खुशी की बाएगा नमस्काइब निकलेगा, अभी इंजिनियर साब ने यही बताया है, इंजिनियर साब ने तो आपको अभी बताया है, मेरे छोटे भाई ने तो बहुत पहले बता दिया था कि इस बंजर जमीन से जब ग्रेनाइट निकलेगा, मेरे ससुर जी मुझे तहित में देंगे, और जब आज इसकी बात सच हो गई है, तो इसे जमीन मिलनी चाहिए, क्यों छोटे, हाँ भाईया, इस जमीन के खुदाई पैसों के लिए नहीं, यहां के बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए किया है, देखिए आप, इस मामले में मत आईए, देखिए सम्दी जी, इन गरीबों के लिए जादा सोचने की कोई जरूरत नहीं है, इनने दूर सही खाना खिला दो तो आपके पैरों में पढ़े पैदी, लेकिन इसके बाद जब भारत में कई लोग शिक्षित होने लगे, तो इस देश में कई कवी, कई कलाकार, कई साइंटिस्ट हुए, मगर उसके बारे में कोई बात नहीं करता, हमारे गाउं के लोगों के हाथ में हथ्यार दे दिये गए, हमारे गाउं की बेटी बनेगा और देश का नाम रोशन करेगा, फैक्सिनेशन के बारे में सोचने वाले लोगों को एकने एक दिन यहां से निकलना होगा, तुम अकेली सब कुछ बदल दोगे, दुनिया जब शुरू हुई थी तो एक ही इंसान से शुरू हुई थी और तूफान भी जब आता है तो एक ही छोटे से कन से शुरू होता है, माना आज हम अकेले हैं, मगर कुछ सालों बाद आप देख लीजएगा, हजार लोग हमारे साथ होंगे, चाहें तो सारी जैदाद आप ले ले, मगर सपने नहीं हैं, आप जा सकते हैं, नमस्कार, तुमने जो कुछ भी का वाके में सच कहा, चलता हूँ, नमस्ते, बेटा, हमने उन्हें बेटी दिया है, नर्मी से पेश आना चाहिए था, इससे ज़्यादा नर्मी से बात करना, बुझे नहीं आता पिताजी, ए, तेरे बाप को दामा से ज़्यादा गाहाली प्यारे हो गए, सुन, जा और जाकर अपने बा जाज से यह नहीं कहुए, प्लों अपा लडाएगी, ए, पागल हो गया, जान से मार देगा क्या हां, बीवी से जाधा जमीन प्यारी है ना, तो बीवी की साथ घर मत बसा, माय बसाओंगा, जई, छोटे, गलत बात है, माय बसाओंगा, ए, ए, बोल इसको गलत बात है, माय मुझे मना तो तू इनतान है यह जान भार जाब इनफें ने तो रहर है अरे चोटे जलत बात चल चल तू इधर से चल लेका चल लघ जल लघ ये क्या है जी ये घर है या बादार अपनी भावी पे बुरी नजर तो क्या करेंगे भाई गलती करेगा तो उसे मार देंगे क्या तू ओवर्रेक्ट मत कर उसका दिल दुम पर आ गया तो मैं उसे नहीं रोखूँगा चोटी बहू मुझे माफ करना मेरे सारे भाई लोग बि और में दुम ली जओ और पेपर्स पर जाहिं करवार के लिए आऊ कोर आज़ों कोई अट्रेक्व एट नहीं होगा दाधी की हाँ खाना खाए है मैंने क्यों त्यक्ता ना तुम अचानक कैसे, मुझे फोन कर देती, मैं लेने आ जाता बस यूँ ही, आप लोगों से मिलने को जी कर रहा था जानकी हाथ मुधोलो फिर आकर हमारे साथ खा लो बिली ये खाना दीदी बिल्कुल नहीं खाएगी दीदी की मन पसंद का खाना, मैं अपने हाथों से बनाओगा दीदी, टैन मिनिट्स, मैं तुम्हें खाना खेलाता हूँ ये चोटे, चल ये सब साडियां तुम्हेरे रमानन चाचाने भेजाए ये सब कलर तुम्हारे बेफपती है, जाते वक्त ससुराल लेकर जाना कलर सिर्व साडियों में है, इसके चेहरे पनी, पूछो तो इससे क्या हुआ बोलो बेटी पिता जी शादी से पहली और शादी के बाद भी बेटी की अपनी किस्मत होती है, दादी तो यूँ ही कह रही है दादी, ए दादी, ये देखो, दाजा मुर्गा लेकर आयों अच्छे से मसाला डालना, मैं अपने हाथों से दीदी को खिलाऊंगा पिता जी ससुराल में जो खाना मिलता है, उससे पीर तो जरूर भरता है, लेकिन माईके का प्यान नहीं लो दीदी, खालो, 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 खालो अरे बेटा छोड़ना, ऐसे मुह में मत डाल क्यों, जब मैं छोटा बचा था, तब ये कैसे खिलाती थी, याद है आपको हाँ, सामा अरे रे, क्यों जबर्दस्ती ठूस रही है बेटी क्यों पिता जी, माँ गर जिन्दा होती तो ऐसे खिलाती न तुम्हारे भाई के लिए, तुम्हीं मा की तरह हो बेटी अपनी मा को याद करके, मुझे और दुखी मत करो, ठीक है बेटी आदन्य पिताजी और भाईया एथर जो भी होता है, उसे पेट में छुपाना चाहिए, नजर नहीं आना चाहिए पिताजी बेटी, क्या हुआ, नीद नहीं आ रही है नीद नहीं आ रही है पिताजी, क्या मैं आपकी गोद में सो सकती हूँ बेटी, सो जा तुम्हारा आम से सो, मैं जरा बाहर जाके आता हूँ इतनी रात को कहा जाएंगी एक छोटा सा काम है बेटी, अचाना के याद आ गया, तु सोल अरे संदी जी, बेवक्त कैसे आना हुआ बेवक्त, बे मतलब मैं यूँ ही किसी घर नहीं आता मेरी बेटी के बारे में हाँ बात करने आया हूँ मतलब जाहनकी ने सब कुछ बता दिया? मेरी बेटी की आदती ऐसी नहीं है कि वो ससुराल की बातें माईके में करें बेवज़ा मेरी बेटी जब मेरे घर पर आई तो आधी बात मैं समझ गया फिर जब मेरी बेटी ने कहा कि पिता जी मैं आपकी गोद में सोना चाहती हूँ तो मैं समझ गया कि उसे पती का प्यार नहीं मिला तुम्हारे लिए मेरी बेटी से महत्तोपुण वो जमीन हो गई? गरीबों को पढ़ाने का वादा करने वाला ये धर्मराज तुम्हें वो जमीन देने नहीं आया है अपनी बेटी का उज़रा हुआ घर बसाने और उसे सुखी देखने के लिए एक बाप यहां पे आया है पेपर से लिख कर देता हूँ रजिस्टर कर वाले देता हूँ अरे चोटे पेपर ले क्या उसे कॉल आने को जानते हैं समदी जी हमारे पिता जी बहुत ही चालाग थे उन्हें पता था लड़कियों को जनम देने से तकलीफ होगी इसलिए लड़कों को जनम दिया बेटी के लिए कश्ट उठाने में एक अलग ही आनन्द है कश्ट करना होगा इसलिए कोई बाप बेटी ना चाहे वो मेरे नजर में बाप नहीं है अरे मुझे नहीं अपने दामात को दीजी अरे ले ले श्यसुर दे रहे हैं यह लो कन्या दान किया है इन्हीं हाथों से मैंने अपनी बेटी का आज उन्हीं आखों से आसु बहाया है तुम लोगों ने अच्छा चलता हूँ जिन्दगे में पहली बार अपने वादे से फिर गया हूँ पिताजी और यही आखिरी बार होना चाहिए चाचा जी जानकी और मैं सगी बहने तो नहीं थी पर सगी जैसी थी इसे जनम जानकी ने दिया पर मैंने पाला है, इसलिए मैं इसे लेकर जाना चाहती हूँ लेकर जा बेटी, उस नर्क से कम से कम ये तो वहां तुलसी पते के समान रहेगा जान कि क्यों मरी ये जानने के बाद भी, मैं चुप क्यों बठाऊं तुम्हें पता है? अगर सांबा को इस बारे में पता चल गया तो ना जाने कितनी लाशों किरेंगे इसी का डर है मुझे अपने पती से कहो के इंसान बन कर रहे आईए आईए पधार ये ये हैं बाबू सेट अमरी सर से पत्थर खरीदने आये हैं इससे पहले रेती पत्थर कचूरा खराब पत्थर साब इनों नहीं खरीदें नमस्ते नमस्कार ये हमारे साब पशूपती जी क्या पशूपती यानि एनिमल कर नायक यानि पशूपती इंगलिस में बता रहा था यह रहे आपके 25 लाग एड़वाट्स अरे लेले 25 लाग मतलब 25 लाग यह ना अभी 25 लाग रूपिय दे रहा है ना रख लिजे अगली बार जब आप आए तो पूरा पैसा देकर अपने साथ पत्थर ले जा सकते हैं नमस्कार यह तो बहुत ही अच्छा आद्मी हम लोग बुरे हैं क्या है चोटी मालकिन तामर जी कहां जा रहा है तुँ अच्छाइए पिता जी अभी कोई अपना भी सामने आया तो उसे भी हटा दूँगा ऐसे मूग क्या लटका रखा है इधर ध्यान दो अ आदे बाद को जिस भावे को हाँच चोड़ कर प्राडाम करना चाहिए उस पर फुरी नज़ा लगता है जोटे क्या कर दिया जाबा यह क्या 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 स्बस्च कर दोड़搭क्रणा आ हाँ क्या सैंच क्या तेरी काप अरे वो तो आपकी ही तरफ आ रहा है चलो कि सकलो जायदाद के लिए तुमने मेरी जिस पहन पर अत्याचार किया वो सिर्फ मेरी पहन नहीं थी मा कर दो मेरी मा थी हुशांबा तेरी पत्मी को देखता हूं तो अपनी मा की याद आती है इसलिए तुमारी चान बख्ष रहा हूं आइंता है जमीन की तरफ आँक उठा कर भी देखा तो तेरी आखें और तेरे पैरों के में टुक्डे टुक्डे कर दूंगा समझे अपने आत्ते बदल ले चान बची रहेंगे भाग मैंने चाहा था मेरा बेटा राम बनकर जी रामण जैसा राक्षस बनकर नहीं राम के भी युद्ध करने के बाद लोगों ने उसे भगवान का दर्जा दिया था राम ने अपनी सीता के लिए युद्ध किया था और मैं आपके वचन के लिए युद्ध करूँगा सिर्फ सपने देखने से कुछ नहीं होता उसे साकार करना पड़ता है हतियार उठाना पड़े तो हतियार उठाना चाहिए और आज मैं हतियार उठाऊँगा अब जलिए उठी खाना का लेजिए अब जलिए जल के कैदियों के लिए खाना डालके जा रही है क्या नहीं ऐसी बात नहीं है लेकिन मुझे तो ऐसा ही लग रहा है सामबार ने कुछ गलत नहीं किया पर फिर मेरी आंकों के सामने मेरे दो भाइयें के आड़ा ने हुए कि देखे लोना चाहिए है मैंने खुछ नहीं बोला उधर मार खाके आया तो क्या इधर बीबी को मार कर मर साबित कर आपको यही बोला ना तेरी नजरों में चाहे मैं काहरी सही कि अगर कर दो कर दो सबको कि अधियाला का मतलब होता है देवाला है यहां पर बच्चे परते और तुम लोग पत्ते खिल रहे हो कमीनों कि हावा भरने से कुछ नहीं होगा इनकी हवाद है पहले है निकल चुकी है बीपी थोड़ा हाई है बीपी तो बढ़े गए इनका यूपी में सभी मंत्रियों से सबसे ज्यादा इनका ही है अभी अभी मौत का मुद देखका निकले है ना जान बच गई क्या बोड़ी है इनकी बोड़ी ने बचा लिया भाई हम लोग तो अब तक सफारी में गुंगते थे ना उसने च्छ है कि आज के बाद किसी ने शराब बेचने की या पीने की हिमत की तो जान से माते होगा यह कि हलो एक मिनट भाई का बोले उनको हम ही मैनेज करते हैं वह नहीं है उपर चले गए नहीं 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 वह उपर नहीं च्छ पे चले गए थोड़ा होल्ड करो ठीक है उसकी भासा न मैं समझता न वह मेरी भासा समझ रहा है आप ऊपर चले गए वो समझा कि आप सौर के चले गए फिर बताया उसको कि आप शौत पर गए अहां बड़ा है यह फोटो देखकर आपको कैसा लग रहा है तुझे कैसा लग रहा है बहुत स्मार्ट लग रहा हूं तो मर जाके मैं क्यू मरू भला मैं आपकी जगह होता तो अपने आपको उसे माड़ने नहीं देता है मतलब हमाद मत्या कर लेते हैं क्या करता है जोश्षी ने कहा था करता है बाते करने के बजाए आंकों से इशारा करते हैं मुज़ै दो बोलो ए नोटिस क्यों भेजाBoy रहा है क्यों भेजा ते रबाप ने जो लिख कर दिया था उसके बारे में नी बता लेकिने वाले कौन होते है और लेखवाने वाला तू क्योर था है यह अर दादा की कर दूंगा समझ गया ना सामबा तु भूल रहा है कि तु कहां बैट के बात कर रहा है तु मेरे गाउं में मेरे सामने मेरे घर में मेरे आदमियों के सामने बैट कर बात कर रहा है सब कुछ तेरे पास होने के बाद भी यह पूरा राज्य मेरा है और अगर मैं चाहूं तो ते सांबा अगर तेरा सर काट कर अपने दर्वाजे पर नहीं लटका है ना तो मेरा नाम भी पशो ताट ठोटकर मुझे चैलेंज मत करना वरना जांग और हाथ काटूंगा निचे कर निचे कर अपनी आत्ते सुधार मैंने तुम्हें पहले भी कहा था अब भी कह रहा हूं तिसरी बार नहीं कहूंगा बार टालूंगा मौत बहुत करीब से देखा लगता है ना ऐसे घूर के डराने की कोशिश मत करो दर असल आप भी तो डर गए थे ना क्यूंग बेवज़ा उससे पंगा ले रहे हो मेरी बात मान लो अच्छा किया जो उसके कहते ही हाथ नीचे कर लिया वरना कसाई जिस तरह से मटन काटता है न वो आपको काट डालता है कपड़े उतारो किस लिए अरे मैं कल जा रही हूं जाने से पहले आपको अच्छी तरह से नहिला कर आपकी नजर उतारने की बात कर रहे हो मैं डॉक्टर हूँ लेकिन पेशन के लिए तुमारे लिए तो प्रेमी का हूँ लेकिन कल तुमारी फोटो जब पेपर में आई थ अभी मन भी होता है नेकिल वह दादी है ना अभी तो दादी नहीं है ना तेदह किस करूंगे किस लेकिन जरा प्यार से बोलो स्ब्ली districtDas मुझत तोना अभी नहीं कमःजी डोंगी रात को फिर से दे देना अभी एक देदो ना तोना नहीं कमःजी कि अ के ओ मेरी सासो की छोकरी, उसने है तेरा फल की टोकरी, आँख रंगूरी होट है चेरी, ओ गोरी, ओ गोरी ओ आशिक दीवान चोकरी तू मेरी रहे न रोकरे डाले न मुझे बेटो यो डोरे ओ छोडे देख वो तुज दिल ये जोले रे, देटा दिल तेरा दिल मेरा बोले रे अभी अभी मैं होई होँ जमां, अभी अभी तुझे देल कैसे देदु रे आजा पिल पे तेरे नाम लिख तू अपना दीवाने तू देखना यू दिन में सपना कर ले भुटिंग मेरी मैं हूँ आशिक पहला सोच कि ऐसी बाते ना दिल को बहना ओ मेरी साथू की छोकरी हुत तेरा भल की टोकरी आख मूरी होट हचेरी ओ गोरी ओ गोरी ओ आशिक दिवाने छोकरे तू मेरी राहे न रोकरे डाले न मजबे तू यू डोरे ओ छोरे ओ छोरे जब से तू हो गई है जवाँ होश मुझे जानम है कहां शाम सवेरे दिल के मेरे खाया तेरा नशा ओ पागल छोड़े तू पता मैं हफी नहूं मेरी क्या खता तुझ से ना सबला दे तेरा तो में घरो भी क्या देखू तुझ दिल ये जो लेदे दिल मेरा बोले रे अभी अभी मैं होई हो जवाँ अभी अभी तुझ दिल केसे दे तू रहे आजा दिल पे तेरे नाम लिख दू अपना दीवानी तु दीखना यू दिल में सबना कर ले बुटिंग मेरी मैं आशिक हूँ पहला सुच की ऐसी बातें ना दिल को बहला तूर सही तू मुझे को देखरे तेरे इराद ना लगत ने करे तेरे छोड़े से मझे का तू माती है हया शरम वरम सब छोड़ दे तू दिल से दिला जोड़ ले तू मैं तो तेरा कब से होचगा तू मेरी होचा अभी अभी मैं होई हो जमा अभी अभी तुझ दे दे तू किज़रे देखू तुझ दिल ये डोले रे दिल ने दे दिल मेरा बोले रे दीवाने तू देखना यो दिन में सपना आजा दिल पे तेरे नाम लिख दू अपना, सुच की ऐसी बाते ना दिन को पहला, कर ले बुकिंग मेरी मैं आशिक हूँ पहला, ओ मेरी सासू की छोकरी, हुत्न है तेरा फल की छोकरी, आंत मुरी होट है चेरी, ओ गोरी, ओ गोरी आशिक दिवान, छोकरी तू मेरी रहे, ना रोकरी टले ना मुझ पे तू यो ठूरे, ओ छूरे, ओ छूरे, हाँ बाबुजी बाबुजी दर्वाजा खोलो बाबुजी मेरी बेटी गर्व से तडप रही है सुनाए आपके घर में डॉक्टर है मेरी बेटी को मचा लीजिए बाबुजी बाबुजी नंदू कौन है खोल रही हूं नमस्ते माता जी नमसामबा है क्या नहीं है वो बाहर गया है तो फिर धरमराज जी तो जरूर होंगे घर पर नशे में उससे क्या बात करोगी पीकर बात करने नहीं आयों माता जी बात करने इसलिए पीकर आया हूं है क्या सम्दी जी सम्दी जी मुझे माप कर दो माप कर दो लग्चमी जैसी बेटी को आपने हमारे घर पेजा था पर हमने अपने जोतों मार जा रहा है क्या सोचा था सफीक आया हूं मुझे आदत नहीं है इदर तु मेरे हाथों से मरेगा और उधर मेरे भाईयों के आज से संबा तुम दरो मेरे मैं आ गई हूं ना देखो दरो मेरे बाहर जा कोवर जी कोवर जी कोवर जी देए कोवर जी कोवर जी कोवर जी कोवर जी कोवर जी कोवर जी इंस्टो इंसान ताकत वरो उसे दिमाद से मारना की है अच्छे एंसे मारना काई उसे अच्छे पुढ़ियाद तुझे भी महीं मारूं क्या अच्छे अच्छे पांग अच्छे पांग Cathy । का ओक ओकप। अट अट, कि दॉ का ओको ओक ओक। कमर जी बगवार तेरी क्या लीला है इन जब को अपने पास बुलाने के लिए तुने मेरा इस्तुमाल किया यह अन्याय है ची चले तुने जो काम मेरे जिम्मे लगाया था मैंने कर दिया कुछ नहीं बोल रहे हैं काम हो गया ना भी चलो अब नंदू तुम्हें कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा नंदू अपने आपको समालो नंदू नहीं पक्राओ सम्ट भागने पाए नंदू नहीं नहीं आई आई आज तुसिंदा नियुकाँ साम्बाव मामजी बंगाँ मामजी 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 सांबा अमारा अगर्शम्चान बन गया पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी इतना सब कैसे हो गया इतना कुछ होने के बावजूद भी कोई गवा कोई सबूत नहीं मिलेगा इसलिए कोई केस बनने का सवाल ही पैदा नहीं होता पर एक बात मैं दाबे के साथ कह सकता हूं अच्छा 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 आज का गुश्चा मैने छे मैने या सालवड में पूरी तरह से खत्म हो जाए सर आपका विचार तो सही है पर क्या दोनों बाहर जाएंगे जाएंगे सर यह डर से और सामा जिम्मेंदारी की वज़े से मैं दोनों को मनाऊँगा कमिश्चनर साब वो आगे है अब है अगर एप पशुपती तो पर पातुर है अगर यह कुछ हुआ तो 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 जिंदी की भर तार्षायाक बंद लिए पाहुड़ मान सामा गे Giving ऑफ समय मान सामा गया को मान मार लिए? अब तक तो सुना था कि शेर चीटे को जाल से काबू में करते हैं अभी सामने दिख रहा हूं आपका टाइम अच्छा था शेर को काबू में बालिया नहीं तो राम नाम साथ्य था आपका सामबा प्रश्य का नाम रोशन करोगे कहा था ना तुम अगर मेरी बात नहीं मारोगे तो जेल जाओगे और तुमारी जिन्दे की बेकार हो जाएगी समझे सार मुझे समझाने की कुशिश मत कीजे उससे मेरे हवाले कीजे ना जमा जालूगा सामबा मेरी बात सुनो लॉडर को मान कर तमाम बातों को भुला कर इस चहर के बाहर कही और चले जाओ अचानक बोलेंगे के छोड़के चले जाओ तो मैं कहां जाओगा मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा भाग चलते हैं वरना हलक से जमान निकाल लेगा अमने सद वाले सेट किपा चलते हैं भाई मेरी साब से चले जाना चाहिए यहीं सही है बाकी बात में देखेंगे मैं तुम्हारे पिताजी के उम्र का हूँ जो बोल रहों सुनो अपनी जिन्देगी बरबात मत करो सबजने की कुशिश करो एक को मार कर अपना बदला पूरा करोगी यहीं सोचने के लिए एसपी साहब ने कहा कोट ने दोनों को ओरडर दिया कि वो एक साल के लिए इस शेह आप मामा जी राम के बनवास जाते वक्त वहां के जनता को क्या दुख हुआ था वो तो मैं नहीं जानती पर सांभा को दूसरे शेह भीजते समय यहां के जनता के आखों में मैंने दर देखा है वो जनता आज लगाए बैठे थी कि सांभा आएगा और उनके दुखों को तुम यहाप आप मैं सामभा को जानती हूं मतलब प्यार करती हूं उसी से शादी भी करना चाहती हूं सामभा को तुम यह कैसे हो सकता है मैं आपसे यह नहीं कह रही हु कि मेरी सादी करा हु मैं खुद कर लोगी ये पाओं दोकर अपनी बेटी का कन्यादान किया था अरे याद है के भूल गए तुम भी भूल गए या तुमारी बेटी भी भूल गई है अरे लक्ष्मी लक्ष्मी अरे ये क्या हुलिया बना रखाया क्या है अपने पती को मरा हुआ समय लिया क्या सामा ने कहा था वो तुमें मार डालेगा अरे तेरी बेटी ने अपनी मांक का सिंदूर मिटा ड़ा तुझे बुरा नी लगा सिंदूर पोच कर गलती नहीं की उसने, मांग में सिंदूर भरवा कर गलती की, और जो गलती की थी वो उसने सुधार ली, कोई भी औरत अपने पती को कायर तो बरदाश्ट कर सकती है, पर तेरे जैसा जलात नहीं, जाजा, फिर से इस गाउं में कदम मत रखना समझें क्या, तेरा गाओं क्या को नस्दीक में है जो मैं इधर उदर बार बार आता रहूंगा, देखो, सांबा मरा नहीं है, वो शाणा अभी तक जिन्दा है, उसे मारे बिना मैं जी नहीं सकता हूँ, और उसे मारने के लिए जो पैसे देगा, वो तू देगा, पैसे मैं क्यो दू प्लान बता गौर से सुनो सांबा कल सुबह उसे तोड़ने जा रहा है जिस जमीन को सरकार ने सील कर दिया है उसके घर से उस जमीन 45 किलोमेटर दूरी पर है यानि अपने घर से वहां तक पहुचने में सांबा को एक घंटा लगेगा उस जमीन से दो किलोमेटर पहले ही हम जाल बिछा देंगे जो अलड़ी तयार है लेंड माइन ब्लास्टिंग संबंधिक और एक स्पेशलिस भी पास के गाउं में रहता है जो फिलहाल सब जेल में है मैं आज रात को ही उसे बाहर निकालूंगा हमारी आखों के सामने से जारी यह अपने काम ही आएगा सुनू शेशी भाई गाड़िया कहा से आएगी उस रूट से आएगी एक आलो पेटी ले करा ठीक है भाई ऐसे ही पूछ रहा हूं ऐसे ही वक्त वारिस हो जाया और सारे बं भीग जाये तो परिस्तिती क्या होगी बोलता रहता है इतनी देज दूप और यह बारिश कहा से आएगी हां अरे मैं तो ऐसे पूछ रहा था मैं जब भी बोलता हूं अच्छे कि लिए बोलता हूं अच्छा तूने अपनी जिंदगी में मूझ से अच्छा निकाला है असपास के लोग भी तो अच्छ होने चाहि तुझे उसे बोलने की क्या दूरती तो बोल रहा था आपको क्या तकली पर चलो आप अरे जैना सा जोक माना थे इसमें बुरा मानी की क्या बात है अरे जोक की दो जोक सबको समझ में थोड़ी आता अपने लोग पास दिमांग कहा है हेलो है सफारी में निकला है तीसरी सफारी में है अरे वो घर चे गाड़ी जो निकल चुका है अरे तीसरी नंबर की गाड़ी में है पशिबथी आए यार इसे समझाना तो बहुत बड़ा टेंचन में समझाता हूं कुछ ने सेट सामभा आ रहा है ना इसको कुछ कुछ होता है इऊ कि यह क्या इतने गाड़िया है हमारी किसलिए आप चुपचाप देखते रही एस पी साहब है कि अब आदसे वारा हो गए भाई फो छटी करिमा है अरे शेशी भाई सुनिये अब छेशे बारा गाड़ियां आप पो छटी गाड़ी में आ पालू मैं मुझे भाग यहां से दफा हो जा जाओ अरे क्या रहे इस मुझीबत को कांच पकड़ के लाए मुसीबत नहीं हमारी मुसीबत आल रहा है अरे फालती मैं इसको टेंशिन को दे रहे हूँ ऐसे दिस्टब मत करो उसे काम करने दो यह क्या हो रहे है अरे यह परसाथ दस लाक और हमसे ले ले और इस सेट को भी उड़ा दे बहुत बख्वास करता है क्या क्या तेरा ससूर मर गया है चुप्या मैट एस पी साहब अभी आगे बारा गारियां और मिलेंगी आप टेंशन मत लीजे कि अगर कि अगर कि कि अगर कि अगर कि मत आएगी आने वाली है आपकी तो मत आपने लिखा है ना फोन उठाओ फोन आया है लो बारा गाडियों से चुप्याइब आपकी कुछ करो डरने की कोई बात नहीं है अपने पास माल काफी है सारी गाडिया उड़ जाएगी बहुत अच्छे तुम लोग तलवार लेकर खड़े हो जाओ वो बजगया तो हमें उसे मारना होगा हुआ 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 ह हुआ है यह क्या हमारी गारियां उड़ गए कर लिने कि चाला टार kýुआ है oुआ है परग के ऐाटी चाला क्योंग दुरी कुआ है अर घौटाच्टो धित खोच Calendar मैंस मलस्कूच्व मीश्दाट संद कि GG संब संब तुम बम फेकते हो तब फड़ता है मैं देखता हूँ तो फड़ जाता है क्या सोच रहे हो मेरी गारी के जगे तुम्हारी गारी कैसे उड़ गई न क्या गिमाग पाए हमसे गारी उड़वाने का प्लान करवाके हमारे ही आदमी को अपनी तरफ मिलाके हमारी गारी उड़वा दिए तू लोगों के सहारे जीता है और मैं लोगों को सहारा देता हूँ तू चाहता है सब मरे और मैं चाहता हूँ सब पड़े हमेशा जूट के सामने सच की जीत हुई है समझ ले ही बात एसपी साहब इसका क्या करूं मैं बोलिए क्या करूं माट डालो ए तू कैसा पुलिस वाल है पुलिस होने के नाते नहीं इंसान होने के नाते बोल रहा हूं कि भल ए दाबा त्क राण मा ँरत खेंगें डालो स्हां लुडव स्हां हम अ क्यों स्ईॐब क्योंजर puisque में शॉक्ने माट परिपूर, जिस में अम मुआ है मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी अरे पड़ाई के चक्कर में तेरा बाप मरा तेरी बहन मरी परिवार मरा अब तु मेरे हातों से मरेगा और तेरी जमीन पर मैं कब जा करूंगा मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी मामा जी अव माझीृ इँ माझी, माझी चस법ा रिंग! होल डाउं होल डाउं साथ रहेंगे तो अच्छा होगा जो रशी ने कहा था वह आपके लिए नहीं मेरे लिए अच्छा होगा कल अगर जिंदा रहेंगे तो मिलेंगे अच्छा चलता हूं नमस्ते हरे रदे गरे गया खायै hah कि कि अजब ने तो हॉाई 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 हॉ अजर जा हॉाई tuh सबसक्सा कउड़ा सόबसर आचा हॉाई हुआ हो भाइब झाल सबस्क्रावेजिर्ट देखिए पताजी आज मैंने आपके सपने की लाज रख ली है आज मैंने इन लोगों को फैक्सिनेशन से उबार लिया है कल तक जो अंधुश्वास की बात करते थे आज से पढ़ाई की करेंगे